हो गया जी। नमस्कार, मेरा नाम सनी श्रीवास्तव, स्वागत आपका teachers adda 247 के यूट्यूब चैनल पे। तो हाजिर हूं मैं आपके सामने आज के सेशन के साथ, और आज के सेशन में हम लोग वर्ल्ड हिस्ट्री पे चर्चा करेंगे। कल आपकी क्लास नहीं हो पाई थी, ठीक है, और हम लोग वर्ल्ड हिस्ट्री में हमने आपसे पहले टॉपिक के ऊपर बात कर ली थी जिसका नाम था फ्रेंच रेवोल्यूशन। फ्रेंच रेवोल्यूशन ये हमने कर लिया है, ठीक। एक और टॉपिक जो बड़ा इंपॉर्टेंट है आपके लिए वो है इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन। वो क्या है? इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन यानी औद्योगिक क्रांति। <clears throat> औद्योगिक क्रांति, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है और इस टॉपिक से भी क्वेश्चन आते हैं, आ सकते हैं, पूछे जा सकते हैं। पहले भी चाहे dsssb की बात करिए उसमें सवाल पूछे गए हैं, एनवीएस में सवाल पूछे गए हैं, केवीएस में सवाल पूछे गए हैं, HTET में पूछे जा सकते हैं, EMRS में 100% पूछा जाएगा और बिहार शिक्षक भर्ती में तो पूछा गया भी है, ठीक है। तो इन इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन पे थोड़ी चर्चा आपसे करनी जरूरी है और ये जो चर्चा होगी ये बेसिकली एनसीईआरटी बेस्ड होगी। रीजन क्या है कि एससीईआरटी की किताब में औद्योगिक क्रांति पर बहुत बात नहीं कही गई है, आ, <clears throat> बहुत थोड़े बहुत पॉइंट उनमें बताए गए हैं, तो उसको भी मैं इसके साथ साथ चर्चा कर लूंगा, ठीक। तो अगर आपने पढ़ा होगा एप्लीकेशन के ऊपर तो आज ही मैंने ये टॉपिक ख़त्म किया इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, और मैंने आपसे कहा था कि अभी वाईटी पर मिलो तो इसके कुछ क्वेश्चन कराऊंगा, तो उससे तुम्हें अंदाज़ा लगेगा कि किस तरीके के सवाल पूछे जाते हैं। जो बच्चे केवल वाईटी पे पढ़ते हैं, केवल यूट्यूब पे पढ़ते हैं, वो समझें कि किस तरीके के क्वेश्चन आएंगे और उनको एनसीईआरटी को बहुत अच्छे से क्या करना होगा, रीड करना होगा, ठीक है। अच्छा, अब अगर आप आ गए हों, जुड़ गए हों तो बताइए शुरू किया जाए। तो ये है इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की टीपीपी यानी टॉपिक प्रैक्टिस पेपर। जो बच्चे पेड क्लास में होंगे उनको पता होगा कि मैं हर टॉपिक के बाद एक टीपीपी देता हूं, कुछ दे देता हूं, अपलोड कर देता हूं और कुछ को सॉल्व कराता हूं टेस्ट के माध्यम से, या बता देता हूं कि आज टीपीपी सॉल्व करेंगे। तो किस तरह की टीपीपी होती है, कैसे क्वेश्चन होते हैं, उसमें आपको एक अंदाज़ा लग जाएगा, ठीक। तो अगर आप आ गए हैं, जुड़ गए हैं तो बताइए आज की क्लास हम स्टार्ट करते हैं, ठीक।
सर मेरे पास ग्रेजुएशन में साइकोलॉजी, इंग्लिश और क्या था बेटा, कहाँ चला गया, साइकोलॉजी, इंग्लिश और संस्कृत था, क्या मैं सिक्स टू एट के लिए एलिजिबल हूँ? साइकोलॉजी, इंग्लिश और संस्कृत बेटा एटलीस्ट दो सब्जेक्ट पढ़ा होना चाहिए। मैंने जो लिस्ट बनाई है, बना रखी है, उसमें सिक्स टू एट वाले में, उसमें से दो सब्जेक्ट होना चाहिए था, ठीक है जी। धन्यवाद वेदांत जी। शुरू किया जाए। नमस्कार तेजस्विनी जी, नमस्कार। <clears throat> पीजीटी हिस्ट्री की प्रिपरेशन आप नहीं कराएंगे? नहीं बेटा, वो जावेद सर पढ़ा रहे हैं उसमें, तो मेरी क्लास नहीं होती है। एक बार आप उनकी क्लास देख लो, फिर अपना डिसीजन आप ले लेना, ठीक है। D triple S B T G T S S T के लिए किस क्लास तक की एनसीईआरटी पढ़नी है? Six to tenth, six to tenth. जितने लोग अब ऑलमोस्ट सारे टीजीटी एसएसटी के ना सिलेबस सेम होते जा रहे हैं, बस एक यूपी को छोड़ दिया जाए तो, नहीं तो अगर आप EMRS देखेंगे या आप डी ट्रिपल एस बी देख लीजिए या आप बीपीएससी ने अभी जो पेपर लिया था उसको देख लीजिए या HTET देख लीजिए, ठीक है, केवीएस या फिर एनवीएस, केवीएस या फिर एनवीएस, इन सब में बहुत अच्छी चीज़ हो गई है कि ऑलमोस्ट आप मान के चलो कि 80% जो सिलेबस है वो बिल्कुल क्या हो गया है, सेम हो गया है। 80% क्या हो गया है, सेम हो गया है। यूपी अभी थोड़ा और सुधार करेगा, यूपी को छोड़ दो क्योंकि यूपी में बहुत डिटेल में पढ़ना पड़ता है हमें, नहीं तो ये वो एग्ज़ाम है जो टारगेटेड एग्ज़ाम है, तो उसमें क्या है कि जब तैयारी को एक तारतम्यता मिलती है तो आपको जो है वो काफ़ी बेहतर तरीके से पढ़ना होता है। तो नया जो बैच शुरू हो रहा है आपका वो फिफ्थ अक्टूबर से शुरू हो रहा है, उसके लिए आप इनरोल कर लीजिए, ठीक है, टीचिंग के महापैक में कर लीजिएगा। कोड आपको पता है क्या लगाना है, वाई सेवन नाइन थ्री, ठीक। चलिए पहला सवाल आपका आज का आपकी स्क्रीन पे ये रहा, ठीक है। पहला क्वेश्चन आपका आज का आपकी स्क्रीन पे ये रहा। सवाल पूछ रहा है कि प्रोटो औद्योगिकरण क्या है, प्री इंडस्ट्रियलाइजेशन या प्रोटो इंडस्ट्रियलाइजेशन से हम क्या समझते हैं, <clears throat> बताइएगा। प्री इंडस्ट्रियलाइजेशन से आप क्या समझते हैं या प्रोटो इंडस्ट्रियलाइजेशन से आप क्या समझते हैं? तो कह रहा है कि औद्योगिकरण का प्रारंभिक रूप कारखानों पर आधारित है, ये बात होती है। Early form of industrialisation based on factories, ये पॉइंट होता है। औद्योगिकरण का पहला और प्रारंभिक रूप कारखानों पर आधारित नहीं है। फिर कह रहा है आधुनिक तकनीक पर आधारित उद्योग होता है, इसका मतलब, या होता है आधुनिक तकनीक पर आधारित ग्रामीण उद्योग। बताइए क्या हो जाएगा जवाब?
बीपीएससी सिक्स टू एट के लिए बिहार एससीईआरटी पढ़ना होगा, बिल्कुल छह से लेकर दस तक का पढ़ना होगा, सिक्स टू टेन तक पढ़ना होगा बेटा, ठीक है। बताओ, तो option number B is the right answer कि औद्योगिकरण का पहला और प्रारंभिक रूप कारखानों पर आधारित नहीं है। देखो, जो प्री इंडस्ट्रियलाइजेशन का टाइम था उस टाइम पर बहुत ज्यादा हम मशीनों पर डिपेंड नहीं थे, मशीनों पर डिपेंड नहीं थे। छोटे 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 आविष्कार जो हो रहे थे या छोटी छोटी मशीनें जो हो रही थी उनका प्रयोग होता था, मशीनों का प्रयोग होता था। ज्यादातर उत्पादन जो होता था, जो प्रोडक्शन होता था, वो रूरल एरियाज में होता था, ग्रामीण इलाकों में होता था, ग्रामीण इलाकों में होता था, क्योंकि अर्बन एरियाज में, शहरों में जो गिल्ड्स होते हैं वो बड़े स्ट्रांग होते थे। जो श्रमिक संघ होते थे या जो वहाँ पर गिल्ड्स होते थे शहरों में, वो बड़े स्ट्रांग होते थे। तो जो नए व्यापारी थे वो शहरों के बजाय गांव में प्रोडक्शन करवाना ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानते थे। तुमने सीटेट की प्रिपरेशन में पढ़ा था पुटिंग आउट सिस्टम, सीटेट की प्रिपरेशन में तुमने पढ़ा था पुटिंग आउट सिस्टम, लगभग वही व्यवस्था थी जो प्री इंडस्ट्रियलाइजेशन की थी, जहां पर गांव में रहने वाले लोगों को पूरा जो मटेरियल होता था वो प्रोवाइड करा दिया जाता था और वो फाइनल प्रोडक्ट तैयार करके क्या कर देते थे, दे देते थे। लगभग लगभग वैसा ही था पुटिंग आउट सिस्टम जैसा, ठीक है। तो इसको क्या बोला गया, प्री इंडस्ट्रियलाइजेशन बोला गया। दूसरा क्वेश्चन जो है वो कह रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कपड़ा बेचे जाने से पहले लंदन वास्तव में एक रूप में जाना जाने लगा, एक व्यापारिक केंद्र के तौर पे, फिनिशिंग सेंटर के तौर पे, वर्क सेंटर के तौर पे या मैन्युफैक्चरिंग सेंटर के तौर पे, विनिर्माण केंद्र पे। सर कल क्लास नहीं हुई थी। हाँ बेटा कल नहीं हो पाई थी, थोड़ी स्टूडियो की दिक्कत थी, नहीं हो पाई थी, तो हो जाएगा, सॉल्व हो जाएगा एक दो दिन में। मंडे से आपकी प्रॉपर क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी, मंडे से आपकी प्रॉपर क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है बेटा। चलिए बताइए, कल आपकी इंडियन हिस्ट्री की क्लास होगी, कल आपकी इंडियन हिस्ट्री की क्लास होगी और आपका जो टॉपिक होगा वो होगा रिवोल्ट ऑफ 1857। सब में कॉमन टॉपिक है, इसलिए ये टॉपिक पे कल बात करेंगे, ठीक, कल बात करेंगे शाम को छः बजे। बाकी जो लोग आप में और एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो, सुपर टेट वेट दे रहे हो, पीआरटी की प्रिपरेशन कर रहे हो, वो लोग भी देख लीजिएगा क्लास। तो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कपड़ा बेचे जाने से पहले लंदन को एक फिनिशिंग सेंटर के तौर पे जाना जाता था, ठीक है। लंदन में सारी चीजें आके एक्युमुलेट होती थी और लंदन में फाइनल टच मिलता था, उसके बाद ये कपड़ों के लिए आगे निकल जाते थे। जबकि कपड़े उत्पादन के तौर पे बाद में जिस जगह को जाना गया वो क्या हो गया, मैनचेस्टर। वो क्या हो गया, मैनचेस्टर हो गया। मैनचेस्टर क्या था, ये कपड़ा उत्पादन, कपड़ा उत्पादन केंद्र बन गया था। लेकिन फिनिशिंग सेंटर के तौर पे लंदन जो है वो अपना क्या होगा, एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा ट्रेड में। ठीक है, तो फिनिशिंग सेंटर के तौर पे लंदन को जाना जाता था। अगला सवाल देखो, सूती मिल की शुरुआत किसने की थी? जो ड्राफ्टिंग थी कॉटन टेक्सटाइल मिल की, वो किसने शुरू किया था? सूती मिल की शुरुआत, who introduce the cotton mill. Introduce से ज्यादा यहां पर इंपॉर्टेंट है कि वो ड्राफ्टिंग किसने की, उसकी वास्तविक रूपरेखा किसने तैयार की, रूपरेखा किसने तैयार की, इस पर जोर होगा ज्यादा। तो किसने तैयार की? तो ऑप्शन है James Watt, Matthew Boulton, Henry Patullo या रिचर्ड आर्कराइट। सर हमको नाइन्थ और टेंथ का क्लास लेना है बिहार वाला। हाँ बेटा, एप्लीकेशन पे ले लो जाके। आप गूगल पे अड्डा 24/7 टाइप कर लीजिए या मेरी क्लास में एप्लीकेशन का लिंक लगा है वहां से देख लीजिए। तो सारे कोर्स में से टीचिंग में जाइएगा, टीचिंग में बीपीएससी पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। और मेरा अगर आप कहना माने तो बिहार के जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं वो बिहार वाला महापैक ले लो। लेकिन अगर मान लो तुमको सोशल साइंस तैयार करना है सिक्स टू एट वाला, तो तुमको ये दिख जाएगा, आप सिक्स टू एट वाला, ऐसे ही आपको नाइन टेंथ वाला मिल जाएगा। तो आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको, आपको पता है क्या लगाना है, जो कोड लगाओगे आप वो लगा दोगे वाई सेवन नाइन थ्री, ठीक, अप्लाई करोगे तो ये अट्ठारह सौ चालीस रुपये में तुम्हें मिल जाएगा। ठीक है, तुम्हारे पास कुछ क्वाइंस भी होते हैं एप्लीकेशन पे, उनको लगा दोगे तो प्राइस थोड़ी और कम हो जाएगी। ठीक है, कोड याद रखना वाई सेवन नाइन थ्री लगा देना। ठीक, तो थोड़ा सा और ऑफर आपको मिल जाता है। तो उम्मीद करता हूं कि समझ गए होंगे। चलो अगला है कि सूती मिल की शुरुआत किसने की थी, तो ऑप्शन नंबर डी होगा। याद रखना रिचर्ड आर्कराइट वो व्यक्ति था जिसने कॉटन टेक्सटाइल मिल की ड्राफ्टिंग रखी थी कि किस तरीके से कॉटन टेक्सटाइल मिल क्या होता है, तैयार होता है और किस तरीके से वो क्या करता है, काम करता है। ठीक है, अगला सवाल देखो, प्रोटो उद्योग का सामान्य पैटर्न क्या था? जितने भी प्रोटो इंडस्ट्री थी, यानी प्रॉपर बनने से पहले एक प्रॉपर उद्योग बनने से पहले का जो लक्षण था उनका सामान्य लक्षण क्या था। ठीक, कह रहा है कि व्यापारी शहरों में स्थित थे लेकिन काम ज्यादातर ग्रामीण इलाकों में किया जाता था। फैक्ट्री नेटवर्क बनाया गया तथा सभी प्रबंधन ग्रामीण क्षेत्रों में किया गया था। Merchants were based in towns but the work was done mostly in the countryside. और दूसरा कह रहा है कि factory network was built and all management was done in the rural area. ठीक, कह रहा ऑप्शन नंबर ए कि केवल कथन एक सत्य है, केवल कथन दो सत्य है, दोनों कथन सत्य है या दोनों कथन असत्य है। क्या हो जाएगा जवाब? What should be the right answer? तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल ठीक है। क्यों? क्योंकि मैंने बताया आपको कि व्यापारी जो थे वो शहरों में थे लेकिन काम वो अपने कहां करा रहे थे? ग्रामीण इलाकों में। और फैक्ट्री नेटवर्क अभी नहीं बनेगा। फैक्ट्री की स्थापना 1730 से शुरू होती है, 1730 के दशक के बाद से शुरू होती है। और तब भी जब फैक्ट्रीज एस्टेब्लिशमेंट होने लगी तब भी ऐसा नहीं कि सभी प्रबंधन ग्रामीण क्षेत्र में किया जाता था, नहीं, मैन्युफैक्चरिंग का काम बेसिकली कहां होता था? आपका अर्बन एरियाज में होता था। जैसे आपने देखा कि लंदन जो है, लंदन जो है, सॉरी मैन्युफैक्चरिंग कह रहा हूं, प्रोसेसिंग का काम, प्रसंस्करण का काम वो अर्बन, जैसे लंदन को आपने देखा अभी पढ़ा कि लंदन क्या था? फिनिशिंग सेंटर था। लंदन क्या था बेटा? फिनिशिंग सेंटर था। तो option number A is the right answer. Next देखो, मिल बनने के बाद क्या बदलाव आए? What changes took place after the creation of mill? जब मिलों की स्थापना होने लगी तो उसके बाद क्या-क्या बदलाव आए? ऑप्शन नंबर एक कह रहा है उत्पादन और प्रबंधन एक ही छत के नीचे लाया गया। Production was brought together under one roof and management. उत्पादन प्र, प्रक्रिया पर अधिक सावधानी पूर्वक पर्यवेक्षण हो गया। More careful supervision over the production process. तीसरा कह रहा है गुणवत्ता पर नजर हो गई और श्रम का नियमन हो गया। अब वॉच ओवर क्वालिटी और रेगुलेशन ऑफ लेबर। तो क्या क्या चेंज आएगा? सर जी इसी तरह से टॉपिक वाइज एमसीक्यू कराते। हाँ हाँ बिल्कुल कराएंगे, बिल्कुल कराएंगे। हम्म बताइएगा।
तो देखो सीधी सी बात है, जब कोई मिल बन जाएगी तो आप क्या करोगे, प्रोडक्शन और उसका मैनेजमेंट एक जगह होने लगेगा। बिल्कुल ठीक बात है, ये पहला पॉइंट बिल्कुल सही है। जो लोग प्रोडक्शन कर रहे हैं तो उसका ऑब्जर्वेशन अच्छे से हो सकता है कि प्रॉपर सामान यूज हो रहा है कि नहीं, सही तरीके से काम हो रहा है कि नहीं, तो ऑब्जर्वेशन भी क्या हो जाएगा उनका, बेहतर हो जाएगा। दूसरा पॉइंट भी सही है। और फिर तीसरा कह रहा है कि गुणवत्ता पे नजर होगी, क्वालिटी मेकिंग अच्छी हो रही हो इस बात को भी देखेंगे, और लेबर को रेगुलेट भी कर लेंगे, काम करने के घंटे वंटे निश्चित हो जाएंगे, तो प्रॉपर एक जो फैक्ट्री वर्क होता है वो हो जाएगा। तीसरा पॉइंट भी सही है। तो answer to this question is one, two and three, तीनों स्टेटमेंट क्या हो जाएंगे, सही हो जाएंगे। तीनों स्टेटमेंट क्या हो जाएंगे, सही हो जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, तकनीकी परिवर्तन पूरे औद्योगिक परिदृश्य में नाटकीय रूप से क्यों नहीं फैला? क्या वजह थी कि एकदम से वो पूरी जगह फैल नहीं पाया? कह रहा व्यापारियों की इसमें रुचि नहीं थी, नई तकनीक के लिए कर्मचारियों को सीखना और प्रशिक्षित करना कठिन था, नई तकनीक महंगी थी और व्यापारी और उद्योगपति इसके इस्तेमाल को लेकर कहीं ना कहीं सतर्क थे। और फिर कह रहा है कि जो क्षति नियंत्रण था उसके लिए संसाधन कम थे, there were little resources for damage control. तो क्या हो जाएगा आंसर? सर ये क्लास टेन क्लास का चैप्टर है। हाँ बिल्कुल टेन क्लास का चैप्टर है, चैप्टर नंबर थ्री है, उसमें औद्योगिक क्रांति के बारे में बताया गया है। थ्री होगा या शायद, हाँ थ्री ही है शायद। बताइए। ऐप में जाने पर नाइन और टेन का नहीं मिल रहा है। अच्छा मैं बता देता हूं, इसको कर लो फिर बता देते हैं। देखो जब धीरे धीरे जब मशीनें बनने लगी ना, जब मशीनों का निर्माण शुरू हुआ तो ऐसा नहीं था कि सारे लोग एकदम से मशीनों को अपना लेंगे। भाई कोई भी जब सोसाइटी में चेंज आता है तो शुरू में थोड़ी सी घबराहट, थोड़ा सा उसको लेकर डर होता है। और चूंकि क्या था कि ये नए मशीनों का इस्तेमाल करना महंगा भी था और रिस्की भी था, क्योंकि पता नहीं था कि किस तरीके से काम करेगा, क्या करेगा। और उससे भी ज़्यादा एक बड़ा डर ये लगता था कि अभी क्या है, लेबर क्लास काम कर रहा है, लोग काम कर रहे हैं, उनसे आपके संबंध बने हुए हैं, तो एक बातचीत हो सकती है। थोड़ा सा लोगों के नए जो व्यापारी थे उनके अंदर ये डर भी था कि यार हम मशीन का इस्तेमाल करेंगे तो ऐसा ना हो कि जो है वो लोगों के साथ संबंध टूटने लगे, अगर मशीनें खराब और हो जाएंगी तो कहाँ जाएंगे हम उसको बनवाने। तो एक थोड़ा सा इसको लेकर कहीं ना कहीं प्री नोशंस पहले से काम कर रहे थे। यही वजह है कि एटीन सेंचुरी के एंड तक भी बहुत कोई ऐसा क्रांतिकारी बदलाव नहीं आया था। क्रांतिकारी बदलाव शुरू होगा उन उन्नीसवीं सदी की शुरुआत से, मतलब नाइनटीन हंड्रेड के सॉरी एटीन हंड्रेड के बाद से आपका जो है वो चेंजेस क्या होंगे, शुरू होंगे। ठीक, नई तकनीक महंगी थी और व्यापारी और उद्योगपति इसके इस्तेमाल को लेकर सतर्क थे। ठीक, आंसर नंबर सी। कल क्लास नहीं हुई थी बेटा। ठीक, न्यू कॉमन द्वारा निर्मित भाप इंजन में सुधार किसने किया और 1781 में नए इंजन का पेटेंट कराया? Who improved the steam engine produced by Newcomen and patent the new engine in 1781? James Watt, Matthew Boulton, Richard Arkwright और Henry Patullo. What should be the right answer? Kartik Malik ji, कल क्लास नहीं हो पाई थी, कल स्टूडियो अवेलेबिलिटी नहीं थी, अनफॉर्चुनेटली कल क्लास नहीं हो पाई थी। तो न्यू कॉमन से पहले भी एक भाप का इंजन बना था जिन्हें फार्मर्स फ्रेंडली करके कुछ बोला जाता था। फिर न्यू कॉमन ने भाप का इंजन बनाया, फिर जेम्स वॉट ने उसमें कुछ सुधार किया, और फिर जेम्स वॉट का जो ये दोस्त था मैथ्यू बोल्टन, इसने इसका पूरा राइट्स क्या कर लिया था, ले लिया था। इसी ने क्या किया था, पेटेंट कराया था। इसी ने क्या किया था, पेटेंट कराया था। ठीक है, इसी ने क्या किया था, पेटेंट कराया था। ठीक, जेम्स वॉट ने न्यू कॉमन के इंजन में सुधार किया था, पर इसको पेटेंट कराने का काम किसने किया, मैथ्यू बोल्टन ने किया। थोड़े बहुत चेंजेस के साथ इसमें उसने क्या किया, पेटेंट कराने का काम किया। ठीक, अगला है, जब स्पिनिंग जेनी स्पिनिंग जेनी को ऊनी उद्योग में पेश किया गया तो क्या हुआ? महिलाओं ने इसका बहुत स्वागत किया। यह श्रम की प्रतिस्पर्धा में उत्पादन करने में सक्षम नहीं था। जो महिलाएं हाथ से कताई पर जीवित रहीं उन्होंने नई मशीनों पर हमला करना शुरू कर दिया, या जेनी के परिचय को लेकर कोई विवाद नहीं हुआ। What happened when the spinning jenny was introduced to the woolen industry? The women welcomed it very well. It was not able to produce in competition to labor. Women who survived on hand spinning began attacking the new machines. There was no conflict over the introduction of the jenny. बताइए। जसमीत मीत कह रहे हैं सर इंडिया को भारत में चेंज करने के पीछे पर्पस क्या है? अब यार क्लियर पर्पस तो सरकार ही बता सकती है कि क्या करना चाह रहे हैं। ग्लोरीफाइड हमारे जो डेज हैं शायद उनको वापस लाने का उनका सोचना हो। इस पर सोच रहा हूं एक सेशन कर दूं, क्या है इंडिया वर्सेस भारत, क्या उसके, ये नहीं कि क्या होना चाहिए, अगर होगा तो क्या बदलाव होगा और नहीं होगा तो क्या बदलाव हो जाएगा, बताइएगा। तो इसमें होगा ऑप्शन नंबर सी, जो महिलाएं हाथ से कताई पर जीवित रहीं उन्होंने नई मशीनों पे हमला करना शुरू कर दिया। देखो स्पिनिंग जेनी जो मशीन थी इसका काम क्या था, इसका काम था सूत काटना।
इस मशीन से क्या होता था, कॉटन से या वूल से थ्रेड निकाले जाते थे और ये सूत काटने का काम कर रही थी। जितने समय में एक व्यक्ति सूत निकालेगा आठ घंटे काम करके, उतने समय में ये आठ व्यक्तियों का काम खत्म कर सकती थी। अच्छा, सूत काटने की ज्यादातर जिम्मेदारी जो है वो ज्यादातर जिम्मेदारी जो है वो महिलाओं पे होती थी, क्योंकि लेबर वर्क बहुत बड़ा था, तो महिलाएं इसको जो है वो अप, अपने हिसाब से उस पर ज़्यादा काम करती थी क्लोथ क्लोथ प्रोडक्शन में। तो जब स्पिनिंग जेनी को इंट्रोड्यूस किया गया कुछ एरिया पे, तो ये महिलाओं ने फैक्ट्री पे धावा बोलकर और इन मशीनों को तोड़ दिया, क्योंकि इनको लगा कि ये मशीन जो है वो हमारा काम हमसे क्या कर रही है, छीन रही है। बल्कि कुछ जगह पे एक दो घटनाएं भी हुई जहां इनमें आग लगाई गई और बोला गया कि ये किसी चुड़ैल का काम है जिसने ये मशीन क्या की होगी, तैयार की होगी। मतलब वो उस हिसाब से अपने अपने हिसाब से लोग उसका समझने लगे कि क्या वजह रही होगी। ठीक है, क्लियर है? चलिए अगला सवाल देखिए। 1840 के दशक में इंग्लैंड में हुए परिवर्तनों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? 1840 के दशक से इंग्लैंड में क्या चेंजेस हुए? निर्माण गतिविधियों में तेजी आई, रेलवे लाइनों को बढ़ाया गया, आदि श्रम के लिए अधिक अवसर प्रदान करता है। ठीक, अच्छा, ने श्रम के लिए अधिक अवसर प्रदान किए होगा, अधिक अवसर प्रदान किए, ट्रांसलेशन गलत हो गया है। Building activity intensified, railway lines were extended etcetera, it provides more opportunity for labour. दूसरा कह रहा है 1840 के दशक में परिवहन उद्योग में कार्यरत श्रमिकों की संख्या दुगनी हो गई। परिवहन उद्योग में कार्यरत श्रमिकों की संख्या दुगनी हो गई। तो कह रहा है केवल कथन एक सही है, केवल कथन दो सही है, दोनों कथन सही है या दोनों कथन गलत है, बताओ। तो answer to this question is option number C, both statements are true. देखो इसको तुम अगर थोड़ा सा सम, थोड़ा सा अगर जोर डाले होते अपने ऊपर तो समझ गए होते। जो लोग ये जवाब दे रहे हैं फिर वो गलत नहीं करते ना। रीता जी अभी आज बताया था कि, सॉरी कल की क्लास में बताया था कि 1853 में बॉम्बे टू थाने, ठीक, बॉम्बे टू थाने क्या हुआ, एक जो है वो रेल चलाई गई। तो भारत में 1850 के दशक में रेल बनना शुरू हो गई। रेल क्यों चलाए होंगे इंग्लैंड? हमारा भला करने के लिए तो चलाए नहीं थे। क्यों चलाए थे? ताकि हमारे यहां से रॉ मटेरियल लेकर और उसे इंग्लैंड में क्या किया जा सके, ट्रांसपोर्ट किया जा सके। तो भारत के इंटरनल इलाके में पहुंच के रेल के माध्यम से पोर्ट तक पहुंचे और पोर्ट से क्या किया, इंग्लैंड भेज दिया रॉ मटेरियल। हम कच्चे माल के निर्यातक बन गए। और इंग्लैंड में भी इस दौरान रेलवे में बहुत ज्यादा क्या होगा, इन्वेस्टमेंट होगा और रेलवे का विस्तार किया जाएगा ताकि क्या हो, ताकि क्या हो, ज्यादा से ज्यादा निर्माण गतिविधि और बढ़ाई जा सके, मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्शन और बढ़ाया जा सके। और इसने अपने आप लोगों को श्रम के लिए अधिक अवसर प्रदान भी किए, रोजगार की संख्या बढ़ गई थी। <clears throat> ठीक है, जब ज्यादा लोग शहरों की तरफ आकर्षित होने लगेंगे तो सब अर्ब्स बनाया जाएगा। बिहार वाले बच्चों ध्यान देना, तुमको ये सब पढ़ना है। लंदन के डेवलपमेंट में लंदन सबर्ब्स कैसे बनता है, टेनेमेंट्स क्या होते हैं, मुंबई में चौल बिल्डिंग कैसे हुई, पटना के बारे में पढ़ना है। तो ये सब जब पढ़ाएंगे तो बताएंगे कि कैसे सबर्ब्स का निर्माण होना शुरू हुआ। दूसरा, 1840 के दशक में परिवहन उद्योग में कार्यरत श्रमिकों की संख्या क्या हो जाएगी, डबल। तो इसका मतलब answer to this question is both statements are true. Clear है? क्लियर है सर? प्लीज इसकी प्लेलिस्ट बनवा दीजिए। ठीक है बेटा, यूपी टीजीटी में नहीं आती वर्ल्ड हिस्ट्री। क्या बताइए गुरुजी, क्या पूछ रहे हैं आप? स्टेटमेंट बेटा कमेंट कर देना, मैं बता दूंगा। बताओ क्या पूछ रहे हो, सब तो बना रखी वीडियो सारे डाउट्स पे। मशीनी उद्योगों के युग में पहले रेशम और सूती वस्तुओं की महीन किस्में कहां से आती थी? Before the age of machine industry where did the finer varieties of silk of cotton goods, ठीक है, फाइनर थ्रेड मिलते थे कहां से? ठीक, मिस्र, भारत, पर्शिया, रोम। देखो इंडस, एक चीज समझना, इंडस्ट्री जब लगना शुरू होती है तो इस इंडस्ट्रियलाइजेशन में दो फेज होते हैं। पहला फेज जो होता है उसमें कॉटन इंडस्ट्री थी। पहला फेज क्या था, उसमें क्या थी, कॉटन इंडस्ट्री थी। और जो सेकंड फेज था उसमें क्या था, उसमें आयरन एंड कोल इंडस्ट्री।
दो फेज माने जाते हैं, आयरन एंड कोल इंडस्ट्री दो फेज माने जाते हैं। तो पहले वाले फेज में कॉटन बहुत जरूरी था और ये कहां से जाता था? भारत से। बाकी पूरी दुनिया में जो कपास होता था वो मोटा कपास होता था, इजिप्ट को छोड़ के। दुनिया में सबसे बेस्ट क्वालिटी का जो बेस्ट क्वालिटी जो होती है, जो मतलब पहले मानी जाती थी, वो बेस्ट क्वालिटी कॉटन मिलता था। भारत का भी कपास बहुत ही बेस्ट क्वालिटी का माना जाता था। रीजन क्या था? भारत में महीन दाने होते थे, महीन रेशे वाले कपास होते थे, महीन रेशे वाले कपास होते थे, तो इनके बने जो कपड़े होते थे वो बड़े ही आरामदायक माने जाते थे गर्मियों में, इसीलिए कॉटन कपड़ों की डिमांड बहुत अधिक थी पूरे के पूरे यूरोप में। आपने नाम तक पढ़ा है, सीटेट में आपने मेरे से पढ़ा है कि मोसुल से मसलिन नाम पड़ जाएगा, कालीकट में बनने वाले कपड़े का नाम कैलिको पड़ेगा, मसूलीपट्टनम में बनने वाले कपड़े का नाम छींट की वजह से शिंड्स हो जाएगा, राजस्थान में बनने वाले कपड़े का नाम बंडाना हुआ। ये सब कपड़े जो है वो बड़े ही क्या माने जाते थे, इंपॉर्टेंट माने जाते थे। बिल्कुल हेल्पफुल है प्रिया जी। अगला देखिएगा, ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में बुनाई में एकाधिकार कैसे स्थापित, कैसे आखिर ईस्ट इंडिया कंपनी वालों ने हम लोगों के कपड़ा इंडस्ट्री को खत्म करके और उस पर पूरी तरह से मोनोपोली स्टैब्लिश कर ली। पहला ऑप्शन कह रहा है पुर्तगालियों और अन्य व्यापारियों के साथ खुले तौर पर लड़ाई करके। दूसरा कह रहा है बुनकरों पर कार्रवाई के बल पर हावी होकर कि वो क्या हो गए, डोमिनेट करने लगे। फिर कह रहा है बुनकरों को कंपनी के पक्ष में उन्होंने रिश्वत दी। और फिर कह रहा है बुनकरों पर सीधे नियंत्रण पाने के लिए गुमाश्ता नियुक्त किए गए जो उन्हें ऋण प्रदान करता था और समय सीमा देता था। तो answer to this question is option number D. यहां इंपॉर्टेंट बात क्या है कि ये जो गुमाश्ता होते थे ये होते थे कंपनी के एजेंट, और ये गुमाश्ता गांव-गांव में जाकर जो हमारे वीवर्स होते थे इनसे बात करते थे, इनसे बात करते थे, बुनकरों से बात करते थे और इनको बोलते थे कि तुमको एडवांस हम दिला देंगे और तुम इस एडवांस को लेकर जो जरूरी सामान है, जो मटेरियल है, तुम उसको लेकर आ जाओ, प्रोडक्शन करो और कंपनी तुमसे क्या करेगी, तुम्हारे प्रोडक्शन को क्या कर लेगी, ईस्ट इंडिया कंपनी खरीद लेगी।
तो बुनकरों को लगा अच्छी बात है भाई, लेकिन वो समझ नहीं पाए कि इस चक्कर में वो क्या होंगे, इनको एक तो कीमत कम मिलती थी और उस कम कीमत में फिर जब इनको पैसा फाइनल पेमेंट की जाती थी तो इनका एडवांस जो दिया थे, दिया होता था वो वापस ले लेते थे और फिर से एक नया एडवांस पकड़ा देते थे। नील की खेती करने वाले भी इसी कुचक्र में फंसे थे, ये सब भी इसी कुचक्र में फंसेंगे। तो धीरे धीरे इन्होंने बुनकरों को पूरी तरह से अपने क्या कर लिया, कंट्रोल में कर लिया और एक तरह की मोनोपोली स्टैब्लिश कर ली। ठीक, तो option number D is the right answer. Clear है पॉइंट? क्लियर है पॉइंट? <clears throat> अगला सवाल देखिएगा, प्रथम औद्योगिक क्रांति का कालक्रम क्या माना गया है? What is considered to be the chronology for the first industrial revolution या first industrial revolution phase, phase of the first industrial revolution, phase of first industrial revolution, बताइए क्या माना गया है? तो कह रहा 1780 के दशक से 1850 के दशक तक। सर ये class HTET M R A E M R S के लिए। हाँ बेटा बिल्कुल, इस पे जो इस क्लास का थंबनेल बना हुआ है इस पे ई एम आर एस लिखा हुआ है, डी ट्रिपल एस भी लिखा हुआ है और आपका HTET लिखा हुआ है। जो बच्चे आपके बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं वो भी इस क्लास को देख सकते हैं। ठीक, चलो तो 12 का क्या हो जाएगा? Option number A is the right answer. Between 1780s to 1850s, 1780 के दशक और 1850 के दशक के बीच को प्रथम औद्योगिक क्रांति का चरण माना गया है, जिसमें कपास और सूती उद्योग ज्यादा क्या था, इंपॉर्टेंट। जो दूसरा चरण माना गया है वो माना गया है 1850 के बाद का, जिसमें कौन सा इंपॉर्टेंट इंडस्ट्री हो जाएगी, कोयला, लौह इस्पात, ये इंपॉर्टेंट इंडस्ट्री हुई। इसके साथ इसमें फिर रसायन और दुनिया भर के फर्टिलाइजर्स और, और भी चीजें उसमें आ जाएंगी। तो सेकेंड फेज 1850 के बाद, फर्स्ट फेज 1780 के दशक से 1850 के दशक तक। एंड माइंड इट, मैंने आपको सीटेट में पढ़ाया हुआ था कि 1850 के दशक तक, 1850 के दशक तक ब्रिटेन को, ब्रिटेन को दुनिया का कारखाना कहने लगे थे, दुनिया का कारखाना कहा जाने लगा ना। 1850s तक ब्रिटेन को क्या कहा जाने लगा था? दुनिया का कारखाना कहने लगे थे, फैक्ट्री ऑफ द वर्ल्ड कहने लगे थे। ठीक है, बिल्कुल निशा जी कर सकते हैं ये काम। अगला है, अंग्रेजी में औद्योगिक क्रांति शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसके द्वारा किया गया? बताइए, अंग्रेजी में औद्योगिक क्रांति का प्रयोग सर्वप्रथम किसके द्वारा किया गया? मुझे एस्टेट और सीटेट दोनों देना है, एसएसटी तो कौन सा पैक लूं? यार टीचिंग का महापैक ले लो, जो मन करे पढ़ने को वो पढ़ो। ठीक, एसएसटी में मेरा पिछला वाला बैच सीटेट में पढ़ लेना, अधिकार स्पेशल बैच है एसएसटी का, सारी रिकॉर्डेड क्लास उसके अंदर है। अभी जब लाइव शुरू करेंगे तो लाइव में पढ़ लेना। एसएसटी स्पेशल बैच है, बहुत डिटेल में करा रखा है, 100 घंटे से ऊपर की क्लास है, 100 प्लस आवर्स की क्लास है। उसके अलावा आपके सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। ठीक, वाईटी पे जो एनसीईआरटी फिल्टर है वो पढ़ लोगे तो और कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इतने के बाद, इतना काम कर लिए तो। और केवल सीटेट की एसएसटी नहीं, कहीं की भी एसएसटी प्रिपरेशन कर लोगे। ठीक, चलो तो इसका आंसर हो जाएगा option number A, Arnold Toynbee. ठीक, डी ट्रिपल एस बी में सवाल भी आया हुआ था। ठीक है, क्लियर है। तो अर्नोल्ड टॉयनबी ने क्या किया था? औद्योगिक क्रांति शब्द का अंग्रेजी में सबसे पहले इस्तेमाल किया था। फ्रेडरिक एंजल्स ने जर्मन में इस्तेमाल किया था और जॉर्ज मिशले ने फ्रांस में इस्तेमाल किया था। पर क्रेडिट दिया जाता है कि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन वर्ड जो है that was first used by Arnold Toynbee. ठीक, इनका एक बुक है lectures on the industrial revolution, industrial revolution. बाद में इनके काम को और भी लोगों ने सराहा, थोड़े थोड़े चेंजेस के साथ। एरिक हॉब्सम जो है वो इन्हीं के फॉलोअर थे और जिन्होंने इनके काम को और आगे बढ़ाने का काम किया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा सही सुमेलित नहीं है? Which of the following is not correctly match? Flying shuttle John Kay, spinning jenny James Hargreaves, water frame Richard Arkwright, mule Matthew Boulton. बताइएगा।
डेली क्लास कब होती? बेटा छह बजे ही होती है। अनफॉर्चुनेटली पिछले दिनों में थोड़ी सी क्लासेस डिस्टर्ब हुई हैं, आ, कुछ ऐसी टेक्निकल इशू आ गई थी। मंडे से आपकी क्लास प्रॉपर छः बजे हुआ करेगी, ठीक। पेड क्लासेस जो होती हैं वो चार बजे होती है और मंडे से इसमें एक नया टाइम जुड़ जाएगा सेवन पी एम का। जो सारे न्यू बैच स्टार्ट हो रहे हैं वो फिफ्थ अक्टूबर से स्टार्ट हो रहे हैं। टाइम रहेगा फोर टू फाइव थर्टी, ये मैं अपना बता रहा हूं आपको, एसएसटी हिस्ट्री एंड पॉलिटी का, और रात में आठ से नौ, नाइन पी एम। ये सारे न्यू बैच हैं। फ्लाइंग शटल जॉन के बिल्कुल ठीक है, स्पिनिंग जेनी जेम्स हर्ग्रीव्स बिल्कुल ठीक है, वाटर फ्रेम रिचर्ड आर्कराइट बिल्कुल ठीक है, ये गलत है। म्यूल जो है वो किसने बनाया था? सैमुअल क्रॉम्पटन, सैमुअल क्रॉम्पटन ने बनाया था, ठीक है। किसने बनाया था? सैमुअल क्रॉम्पटन, ठीक, ऑप्शन नंबर डी। क्लियर है? देखो ध्यान से सुन लो, उड़न तुरी करघे या फ्लाइंग शटल लूम, इसको जॉन के ने बनाया, ठीक है, 1733 में। इससे क्या हुआ, फ्लाइंग शटल से क्या हुआ, एक तो इससे अधिक चौड़ा कपड़ा बनने लगा, कम समय लगने लगा, और कताई की जो रफ्तार थी वो क्या होगी, उससे ज्यादा मात्रा में बढ़ जाएगी। उसके बाद एक दूसरा जो डिस्कवर होगा वो जेम्स हरग्रीव्स करेगा 1765 में, जिसको स्पिनिंग जेनी बोला गया, जिसका बहुत बड़ा असर पड़ा है ना। इस पे एक अकेला व्यक्ति कई सारे धागे जो है वो काट सकता था, जितने समय में आठ लोग काम करेंगे उतने समय में ये हो सकता था। फिर रिचर्ड आर्कराइट का एक आविष्कार आया 1769 में, जिसने वाटर फ्रेम नाम की मशीन बनाई, ठीक है। इससे और अधिक धागा, मजबूत धागा बनने लगा, क्योंकि बहुत सारे रेशे आपस में क्या होने लगे, जुड़ने लगे, ठीक। लिनन और सूती धागे को अब मिलाने की जरूरत नहीं थी। जैसे आपने देखा होगा कॉटन में कभी कोई शर्ट वर्ट खरीदोगे तो मार्केट में जितनी कहते हैं प्योर कॉटन है, तो उसमें देखना उसमें हमेशा लिखा होता है कॉटन मिक्स विद लिनन, तभी जाके वो ठहर पाता है। प्योर कॉटन का बनाने में और ज्यादा आपको पारंगत चाहिए होती है। वाटर फ्रेम के आने से क्या होगा कि लिनन और मिलाकर कपड़ा बनाने के बजाय अकेले सूती धागे से ही विशुद्ध सूती कपड़ा बनाया जाने लगा। और फिर म्यूल नाम के आविष्कार हुआ म्यूल का, जो कि 1779 में सैमुअल क्रॉम्पटन ने किया। इससे कता हुआ धागा बहुत ही मजबूत और बढ़िया होता था। ये तीन चार जो डिस्कवरी है, इसके अलावा जेम्स वॉट तो सभी पढ़ते हैं, वो सब आपसे पूछे जाते हैं, ठीक।
और आज का आखिरी सवाल, भारतीय कपड़े की मांग कभी कम नहीं हो सकती क्योंकि दुनिया के किसी और देश में इतना अच्छा माल नहीं बनता जितना भारत में बनता है, जितने अच्छे कपड़े भारत में बनते हैं। ये स्टेटमेंट किसका है? सिलाई मशीन बेटा एलियास हो ने की थी डिस्कवर, एलियास हो ने की थी डिस्कवर। बताइए इस कथन का संबंध किससे है? Arkwright, Henry Patullo, Warren Hastings, Dwarkanath Tagore. The demand for the Indian clothes never be decreased because they they make such good goods. तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी, बिल्कुल ठीक। हेनरी पतुलो जो कि ईस्ट इंडिया कंपनी का एक ऑफिसर था, उसने 1772-73 में ये स्टेटमेंट दिया था। हालांकि उसको तब नहीं पता था कि अगले 100 साल में ईस्ट इंडिया कंपनी वाले या अंग्रेज जो है वो भारत की पूरी स्थिति को क्या कर देंगे, बदल देंगे। ठीक है, तो ये थी आज की क्लास। कल इसी मुद्दे पर और डिस्कशन करेंगे और थोड़े से और एडवांस लेवल के क्वेश्चन आपको करेंगे। इसकी आंसर की है, लगा दूंगा अभी पीडीएफ उस पर, क्या बोलते हैं, टेलीग्राम पे, दे, जिसको करना होगा डाउनलोड कर लीजिएगा। धन्यवाद, कल मिलते हैं आपसे छः बजे। अच्छा सुन लीजिए एक बार फिर, कल तो मतलब कल आपको जो सिक्स पी एम पर कल हम क्या करेंगे, कल हम इंडियन हिस्ट्री डिस्कस करेंगे, इंडियन हिस्ट्री डिस्कस करेंगे और सारे एग्जाम को ध्यान में रखते हुए जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा रिवोल्ट ऑफ 1857। मैं जानता हूं कि आप में से ज़्यादातर लोग इसके बारे में पहले कई बार पढ़ चुके होंगे, पर एक बार फिर से डिस्कशन इस पे कर लेंगे क्योंकि इस टॉपिक से सवाल आपको पूछे जाएंगे। अभी बीपीएससी में भी पूछा गया था तो मैं छोड़ना नहीं चाहता, नहीं तो मैं इंडियन नेशनल मूवमेंट दोबारा शुरू कर लेता, पर मैं सोच रहा हूं कि रिवोल्ट ऑफ 1857 आपसे डिस्कस कर लिया जाए। तो कल शाम छः बजे, ठीक। जाने से पहले एक बार फिर से बता देता हूं, जो लोग एप्लीकेशन पे जुड़ना चाहते हैं, मैंने आपको बताया कि आप क्या करिए भैया, आप अड्डा 24/7 की वेबसाइट पे जाइए। आपको अगर नाइन टेंथ वाला देखना है तो बता देते हैं, ऑल कोर्सेज में जाइए, टीचिंग में जाइए, यहाँ पे बीपीएससी लिखा हुआ है, BPSC primary teacher, BPSC secondary teacher लिखा हुआ है, तो आप बीपीएससी में क्लिक कर लीजिए। ठीक, सेकेंडरी वाले में भी देख सकते हैं, इसमें देख लेता हूँ कि इसमें है या नहीं है। छः से आठ, ये रहा बेटा टीजीटी सोशल साइंस, यहाँ व्यू ऑल में देख लेना, ठीक है, इसलिए तुमको नहीं दिख रहा होगा क्योंकि यहाँ पे व्यू ऑल लिखा होता है, यहाँ व्यू ऑल देख लेना तो व्यू ऑल में तुमको यहाँ पर नौ से दस वाला दिख जाएगा, ठीक। ये रहा टीजीटी सोशल साइंस नौ दस, ठीक है, उस पर क्लिक कर लेना और इसको परचेज कर लेना। जिनका छः से आठ वाला है उनको तो ऊपर ही दिख जाना है सब, ठीक है बेटा। चलो टाटा बाय बाय, नमस्कार आज के लिए। जिसका कमेंट मैं नहीं देख पाया हूं या नहीं सुन पाया हूं, कमेंट बॉक्स में लिख देना, मैं जवाब दे दूंगा।